सैमसंग 880S आटो कॉल रेकॉर्डिंग नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कैसे आप जो है अपने डिवाइस में आटो कॉल रेकॉर स्वाइशन होगा अगर आपको सेटिंग सही तरह के से करना नहीं आते उसका भी सॉलिशन आपको इसी वीडियो के अंदर पर मिल जाएगा ठीक है तो आटो कॉल रेकॉर्डिंग के रिलेटेट में जो आपको प्रॉब्लम हो रहा है आज के इस वीडियो के साथ ही आपका जो प्रॉब्लम है वह भी सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो उसके लिए दोस्तों आपको वीडियो जो है अंतक देखना होगा जो भी मैं आपको सॉलिशन बताने वालो इसको फॉलो कीजिए सेटिंग और सॉलिशन दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दोने बताने वालो सही तर प्रॉलिम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले तो करना क्या है अगर आप को प्रॉब्लम आ रहा है तो आप अपने डिवाइस को रिश्टा और दोस्तों यहाँ पे आप phone service डुनने की कोशिच कीजिए ठीक है phone service तो यहाँ पे phone option है तो इसमें आपको click करके जाना है एंड आप जो है दोस्तों यहाँ पे जाए storage में clear data पर click करके ok कर देना और इसका data को clear कर दीजिए जैसे data clear होगा आप bake करें बेक करने के बाद दोस्तों आप अपने call setting को open कीजिए three dots में click करके आप call setting पर जा सकते हैं and then दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा कुछ इस प्रकर का interface ठीक है तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना होगा आप record call के अंदर पर जाएए यहाँ पे आप record calls ठीक है auto record calls तो यह option आप enable कर दीजिए तो यह option को enable जिससे आप करोगे तो आपका auto call recording on हो जाएगा तो एक बार आप दोस्तों try करके देखिए ठीक है record करने के कोशिश करें तो इतने में दोस्तों आपका problem जो है solve हो जाएगा definitely क्योंकि दोस्तों हमने solution के साथ setting कर दिया है तो check करके देखें अगर problem solve हो जाता है ठीक है अगर अभी भी दोस्तों आपको problem आ रहा है तो जाएए आपने setting पर और यहाँ पे आपको on करना है general management scroll down करें reset के option पे जाए reset all setting पर क्लिक करके सारे settings को यहाँ पर reset कर दिजये mobile pattern password जो भी है उसको भर दीजिये और सारे setting को एक बार reset करके दुबारा से try करके दीखी ठीक है अगर इससे काम बन जाते है problem solve हो जाता है तो अच्छी बाद है फिर भी दोस्तों मान लिजिए problem आपको आ रहा है ठीक है इतना solution किया फिर भी आपको problem आ रहा है तो फिर आप क्या कर सकते हैं तो दोस्तों मैं आपको suggest करूंगा mobile software अपडेट करें ठीक है mobile software अपडेट करें लेटेस वर्जिन पर mobile software अपडेट करने के बाद दोस्तों इस तरह का जो problems रहते हैं completely fix हो जाते हैं ठीक है तो आपको mobile software भी आपडेट करना होगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप क्या कर सकते आप ठट पाटी आप्लिकेशन भी डाउनूड कर सकते हैं जैसे कि call recording का यहाँ पर application नहीं होत पर यह खृत्त कर सकते बहुत आसाने दोस्तों और आपटी तरह करते हैं यह application तो आप इसको भी जो है यह विस्क्ष कर सकते हैं ठीक है । इस तरह किसा आप अपने problem को fix कर सकते उमेद करते दोस्तों वीडियो आपको जो है पसने होगा तेंक्स वर आचिंग